जब सरकार रेट प्राइट आपको आदत हो गया है अरे डेली आपको दारू पीने का आदत हो ये गया तक इसी दिन हम बुला कर आपको चार पांस दिन पिला देता क्या दिक्कत है आपको को दिक्कत नहीं होगा जी सारह 7 करोर गरहाँ था भी सनल के पास लाब कमा लिया था जानेंगे कि सरकार किस के साथ है या प्राइविट कमपनी यों के साथ तो अभी आपने देखा जैसे ही अपने रिजार्ज के दाम बढ़ा दिए इससे हर बेक्ति परेसान हुआ और इसमें हर बेक्ति को परसान होना सोभाविक भी है क्यों क्योंकि हर बेक्ति अब इस देश में हर घर में मोबाइल का इस्तमाल हो रहा है और डाटा का यूज हो रहा है तो दोस्तों हम जानना चाहेंगे और इस वीडियो में बहुत अच्छे से जानेंगे भ यानि वोडा और आइडिया जो एक साथ हो गए इन तीनों ने अपने प्राइज ब्रहा दिये लेकिन प्राइज नहीं ब्रहाया पिछली वीडियो में तो हमने इसकी चर्चा भी कर दी थी इसमें ज्यादा चर्चा नहीं करूंगा लेकिन अगर आप ये वीडियो पहली बार तो मैं आपको बता दू बांकी तो आफ डेली रिचार्च हर महीने करेंगे आपको पता चल्यागा गरीब आदमी के हर महीना ठोड़ा पैसा व Alors 3 महीना पर थोड़ा अमीर आदमी होते हैं अक лет पर का है कि उसाल भर का करा लेता है रिचार्ट तीन सो उन्चास रूपया वैलिडिटी देता है 28 दिन जीयो जिसमें 2GB पड़े डाटा देता है अनलिम्टेट वोइस कॉल है अकॉल एसेमेस सो असेमेस पड़े अब यहा पर देखें 349 रुपया में वैलिडिटी 28 दिन के साथ डूजीवी डाटा परती दिन देता है एय्या टैल भिWait उसी तरीके से 349 इसका भी है भी आई का 28 दिन की वैलिटी के साथ 2 GB data daily वही 199 रुपईया में वैलिटी 30 दिन देता है इस अब दू-दू-दिन गई वो करता है महिना के 30 दिन देता है और यहां पर आप देखेंगे 2 GB data per day है इसका कई पलान है इसमें यहां पर एक चीज और आ चाहिए 869 वाला जो 84 दिन का रिचार्ज है 989 का रिचार्ज इसमें एयर्टेल में मिलेगा जी यह बला में कितना 869 इसमें कितना 989 और वो भी 84 दिन इसका 997 रुपईया और 84 दिन है और इसमें सब में देखें 2 GB, 2 GB, 2 GB, 2 GB data है यहां पर आईएगा तो यह 599 में दे रहा ह इसमें 84 दिन इभी देता है BSNL और इसमें 3 GB परड़े देगा 3 GB परड़े देता है अब बताईए तो अगर इतनी बहतर सुविधा BSNL दे रही है कस्टमर को तो अब सरकार को अपने तरफ से कुछ करना चाहिए या नहीं करना चाहिए मैं क्यों कह रहा हूं कि सरकार BSNL के पक्ष में और जनता के पक्ष में है या नहीं इसका decide अभी आप खुद इस वीडियो में कर लेंगे तो दोस्तों ये बात भी जान लेते हैं कि Airtail और Gio अपना दाम घटाए ना घटाए रेलवे की तैयारी करने वाले पहले 100 चात्र जो अभी मैतमस्ती अप्लिकेशन पर जाएंगे उनके लिए 1 रूपया में टेस्ट की वेवस्ता किया है एक रूपया में एक टेस्ट और टोटल अलपी का 40 टेस्ट अवलेवल है वहीं पर प्रिविएस यह कोश्चन के लिए एस्पेसल टेस्ट दे दिया है मैंने और हां ये सारे वित्थ सोलूशन सहीत पूरा एनलाइसिस होगा हर कोशन का तो जाएए टेस्ट लगा सकते हैं एक रूपईया में एक टेस्ट 40 टेस्ट एवलेबल है 40 टेस्ट के बाद अलग से कहीं कोई टेस्ट देने की जरूरत नहीं पड़ेगा इसके लिए आप डाउनलोड करिए गूगल प्लेश्टूर पर जाएए इस अप्लिकेशन को डाउनलोड करके उपन करेंगे और वहाँ पर आप अपना मुवाइल नमर और नाम डालके रजिस्टर कर लेंगे उसके बाद क्या करना है कुछ नहीं करना है यहाँ पेड टेस्ट आ जाएगा पेड टेस्ट इस सेक्शन में आना इसको क्लिक करना है औ और टेस्ट लगाईए अपने तयारी को बहतर बनाईए और चलिए फिर वापस आते हैं अपने टॉपिक पर दोस्तों एक नजर और दवरा लिजिए कि रिलाइंस जीयों के पास पूरे मार्केट में जीतना कस्टमर है उसका 40.14% है मतलब यह समझे कि अगर 100 आदमी है मोब 40 इसके पास 40 और 73 हो गया बागी आता है बोडा फोन आइडिया के पास लगभग 19 आदमी और उसके बाद BSNL के पास वही लगभग 8 आदमी BSNL के पास MTL के पास 100 में से एक भी ब्यक्ति नहीं आता है यह भी अपनी सरकारी कमपनी है बागी धिरू भाई अंबानी के दो बे एक चीज और अब डाटा पर नजर दोड़ा लेते हैं कि क्या BSNL की आज जो इस्थिती इतनी खराब हो गई जो कस्टमर उठके चला गया जीयो में और डायरेक्ट एयर टेल जीयो वोड आइडिया में कनवर्ट हो गया तो क्या BSNL की इस्थिती एक आए कितनी खराब थी नहीं दोस्तों जब BSNL आती है तो फाइनेंसेल एर एक दस दोहजार से एक तीस तीन दोहजार एक का देखिएगा तो यहाँ पर 747 करोड का यहाँ पर प्रॉफिट कमाया था BSNL जैसे ही लॉंच हुआ 747 करोड का प्रॉफिट कमाया दोस्तों जो भी यहाँ पर ब्लैक में लिखा हुआ है जीए कि लॉस है अब यहाँ पर आईए 2001 से 2002 312 करोड के लाब कमाया BSNL यह प्रॉफिट है साथ नमा 63 लगभग 9 गुना 8 गुना प्रॉफिट कमाया अगले सेशन में अगले साल में अब 2002 से 2003 में जाईएगा 1444 इसका लगभग 2 गुना से ज्यादा उसी तरह 2003 से 2004 676 करोड रूपिया का लाब कमाया 2004-2005 में तो भाई माला माल हो गया था 10183 करोड रूपिया का लाब कमाया था BSNL ने इसी तरीके से कमाते गया लेकिन 2009 से 2010 1823 करोड का नुक्सान हुआ पहली बार BSNL को ये सन है 2009 से 2010 दोस्तों ये इस टाइम भी सरकार कॉंग्रेस की थी और उस समय टेलीकॉम मिनिस्टर DM के पार्टी के ए राजा थे और उन्ही पर आरोप लगा था 2G स्पेक्ट्रम घोटाला का जो 2017 में उनके साथ 16 लोग को सुप्रीम कोट ने बड़ी कर दिया था उसी समय का ये घोटाला बला माम लाया था 2010 से 2011 तिरसट सो चोड़ासी करोड का नुकसान और इसी तरीके से आप जान लिजिए कभी 10,183 रूपया 10,183 करोड रूपया प्रोफिट कमाने वाली कंपनी 14,315,499 इस तरीके से नुकसान में चली गई सब लोग से इतना करोड क का नुकसान हुआ बड़ते बड़ते 2024 की आंकरा बताईएगा तो 5,366 के आसपास इतने करोड का नुकसान 2024 में है BSNL के साथ दोस्तों क्योंकि BSNL के करमचारी को बेतन तो देना पड़ता है काम हो नहो कस्टमर रहे नहों रहे प्रोफिट हो नहों अब यहां पर ध्यान द जो BSNL प्रोफिट कमा रहा था उपर के तरफ जा रहा था BSNL नीचे के तरफ कैसे आ गया तो दोस्तों एक ओ सिंपल सा बात मैं आपको समझा देता हूं एक मिनट में आप जान लीजिए गाउं में कोई कार्ज करते हैं आप लोग जैसे कहीं अस्ट जाम करना है या कोई सा चंदा मांगते टाइम क्या करते हैं भाई देखते हैं आप कितना दीजेगा आप कितना दीजेगा या बराबर भी चंदा बना देते हैं किस हर घर से बराबर चंदा लिया जाएगा नहीं तो जिस व्यक्ति की छमता जादा होगी आर्थिक रूप से वह जादा चंदा दें यह पैसे की जरूरत होती है, चंदा की जरूरत होती है, और यह चंदा कौन देगा? हम आप तो देते नहीं, हम आप तो उस समय आठा के लिल रहते हैं बेचैन, और अभी डाठा के लिए बेचैन है, उस समय तो हम लोग कहते हैं कि रासन दो, रासन दो, तेल दो, कि रासन दो तो जे देना है दे दो मतलब उस समय सोचते हैं आम जंता कि कुछ तो मिले और इस अधार पर भी हम वोट करते हैं हला कि यह सभी जंता नहीं करते लेकिन कुछ लोग तो इस बात पर भी वोट करते अब पार्टी को चाहिए पैसा पैसा कौन देगा तो बिजनेसमें अब वो चंदा क्यों देगा क्योंकि चंदा है तो धंधा है यही तो योजना चलती है अब माल लिजिए आप कोई चुनाव लर रहे हैं बिधायक के लिए और आपके पास पैसा नहीं है चुनाव लरने के लिए तो अगर 10 लोगों ने आपको सपोर्ट किया कोई 10 लाग कोई 20 प्यादी आप चुनाव लरे चुनाव लर के आप विधायक बनते हैं तो उस छेत्र में काम करने का टिंडर या ठीका किसको दीजिएगा उसी को दीजिएगा ना जो वेक्ति आपके पीछे पैसा लगाया था सचाई तो यहीं है तो सेम इसी प्रोसेस के अधार पर चंदा और धंधा चलता है और यही बज़ा है कि इन कंपनियों ने कौन कंपनी अब बीयसेनल कंपनी तो सरकारी कंपनी है यह कंपनी कैसे किसी को चंदा दे सकती है रेलवे थोड़े किसी को चंदा दे देगा सरकारी स्कूल किसी को चंदा थोड़े देगा सरकारी अस्पताल किसी तो वापस पैसा देगा, नहीं पैसा नहीं देगा, काम देगा, तो चुनाव से पहले Reliance Company ने, Reliance Company ने 375 करो रूपया BJP को चंदा दिया था, Electrol Bond में, आपने इस बार Electrol Bond का खुब अल्ला सुना भी था, और Airtel Company ने, भारती Airtel उसकी सबसीडरी ने चुनावी बंड से भाज भाजपा को लगभग 234 करो रूपय का चंदा दिया, तो भाजपा जब चंदा लेगी, तो क्या भाजपा काम नहीं देगी, तो काम भाजपा ने दिया है, जैसे काम क्या दिया, अब काम दिया कि भाई, तुम रेट बरहाल होगे, हम चूप रहेंगे, हम कुछ नहीं बोले निए और यह नियम भी आगर कोई फिख प्राइबेट संस्थान है तो वो अपने हिसाब से रेट रख सकता है लोग हल्ल कर रहा है अमबानी के बैटा परकि अंबानी के बैटा के तीलक देवलेल बताइये आम जन्ता से पैसा ले रहा है इगो बात बताइये वह शिंपल बात जब आप मार्केट में जाते हैं कोई फल खरीदते हैं दुकंदारू 20 रूपे का फल 30 के धरा देता है उसको तो नहीं कहते हैं कि बेटा के साधी में जा रहा है 10 रूपे या ज़ादा लिया है उसलिए करने नहीं नहीं बोलते हैं क्योंकि वो अपने मर्जी से रेट रखा है उसनी सरकार नहीं कहा कि तुम टमाटर आज कईसे दोगे आप आज कईसे तुम दे रहे हो मंडी में इस अब को नो बात नहीं है सरकारी स्कूल छोर दीजिए जब प्राइविट स्कूल में आप अपने बच्चों को ले कर जाते हैं किसी स्कूल का फीज से 5,000 का महिना किसी का 1,000, किसी का 500 किसी का 10,000 महिना एक बार एडमिशन करवाओगे तब 5,000,000 रुपया लगेगा किसी में 1,000,000 लगेगा ये प्राइविट संस्थान ये खुद ते करेगा एर्टिल ने खुद ते किया है जीओ ने खुद ते किया है वोड आइडिया ने ते किया है कि हम बरहाएंगे तो बरहाएंगे सरकार नहीं कर सकती कुछ क्यों? क्योंकि सरकार को हम पहले ही दूसरो 34 करो रूपई यह चंदा दे चुके हैं अब आते हैं यहां रिलाइन्स पर रिलाइन्स ने क्या किया चुनाव आयोग एलेक्शन कमीशन की वेब साइट पर गुरुबार एकोई समार्च को एकोई समार्च की बात हो रही चुनाव से पहले की किया गया ताजा आकरों से पता चला है कि रिलाइन्स ग्रूप से जूरे क्विक सप्लाइचेन प्राइवेट लिम्टेड जो है ने चुनावी बांड के जर्ये भारतिये जनता पार्टी को 375 करो रूपई से ज्यादा डोनेट किया है इस कम्पनी ने सिब सेना और राष्टबादी कॉंग्रेस पा यह क्या जी ओ अपना टैरिफ का रेट नहीं बढ़ाएगा अपने रिचार्ज का प्लान का कीमत नहीं बढ़ाएगा क्यों नहीं बढ़ाएगा जी अगर आप कहीं पैसा इन्वेस्ट करते हैं ता पैसा निकालने के लिए नहीं सोचिएगा क्या अब बिल्कुल सोचिएग लेकिन यहां हम कहेंगे अम्बानिता बैमान है कैसे बैमान उपईसा तोरा दे देता अच्छा अब उपईसा जब तोरा से लेता गलत और सुन लिजिए अब जो गोदी मिडिया है यही आपको भरामक चीज़े आपके दिमाग में भरेगा कि यही में जीयो दोसी है यही में वीडियो में आज हम जो बात करने वाले हैं यह बात करने वाले हैं कि अब चंदा जो दी जाती है जो पाठी का सरकार होता है उसी को ज़्यादा चंदा क्यों दिया जाता है यहां से आप तय कर पाएंगे कि क्या यह सच बात है कि चंदा फोर धंधा तो आईए 2018 से 29 की बात पहले करते हैं इसमें ये भाजपा का देख रहे हैं 1450 करोर रूपया चंदा लिया भाजपा ने ये भाजपा है ये बुलू कलर में तिर्न मुल है तिर्न मुल को मिला था 97.28 करोर जब कि यहां पर कॉंग्रेस को गिरीन वाला कॉंग्रेस है कॉंग्रेस को मिला था 383 करोर का चंदा 2018 से 19 में 2019 से 20 में जाईए तो यहां 255 करोर रूपया का चंदा लिया यहां पर किसने भाजपा ने तो कॉंग्रेस ने लिया 318 करोर का चंदा और फिर देखे 2021 से 22 में यहां पर 1032 करोर का चंदा लिया भाजपा ने तो 236 करोर का Congress ने अदू 2022 में जाईएगा 22-23 में तो यह हर साल चंदा हर साल चंदा तो यहां पर चंदा लिया गया 1300 करोड भाजपा के दोरा तो इसके दोरा लिया गया 171 करोड का चंदा Congress के दोरा अब दोस्तों इसमें देखिए आप जानते हैं 14 से ही सरगर है भाजपा की तो यहां पर आप देखिए सबसे बरा बरा खंहा भाजपा के ही है अब देखिलिए इसका मतलब कि जो पाटी सरकार में रहेगी कोई भी कंपनी चंदा उसी को देगी क्यों ज्यादा चंदा कि वो देगा धंधा अब इस सब को कहला देगा चंदा ता इस लोग को भी कुछ कमपनियां ऐसी होती है कि चाहता है कि इस पाटी भी जिन्दा रहे या कुछ कमपनियां इसको भी चंदा देगा और वही कमपनी इस पाटी को भी चंदा देगा ताकि जब इस पर कोई हल्ला हो और मेरा नाम लिया जाए उसमें इस भी बाद न करे, जब तिसरा आदमी कहेगा, कि भाई एक गुच लिया है एक लाग, तो भल ही आपका बिरोधी, आपका बिरोधी, दोस्त नहीं, बिरोधी कहिए, आपका बिरोधी भी गुच ले ले ले, तब बिरोधी ननोहला करेगा जी काई कि एक के आदमी से दुन्नो लिया है तो कईसे बदनाम करेगा ये कहानी होती है तो जानबुज के कमपनियां दोनों को चंदा देती है तो चंदाप और धंधा का मोडल आप इस चंदा से ही समझ गए होंगे ये धंधा है भाई अब बात कर लिजी एक चीज़ 2006 से 2007 में गराहक और रेवेन्यू के अधार पर सबसे बड़ी कमपनी BSNL थी यानि सारहे 7 करोर गराहक था BSNL के पास वही भारती एक्टेल के पास 5 करोर था और आरकॉम के पास था 4 करोर गराहक अब बताये रेवेन्यू 41,200 करोर का और यहां पर लाब कमाया था 840 करोर रूपया का लाब कमा लिया था BSNL ने दोस्तों सबसे ज़धा BSNL उससे में लाब अभी कमा रहा था ये सब कमपनीया भी थी ये अट्रेल भी थी फिर भी ये कमा रहा था क्यूं? क्योंकि इसके पास कस्टमर ज़्यादा था और कस्टमर अगर ज़्यादा है तो प्रोफिट होगा तो क्या सरकार अगर जनता और BSNL के बारे में सोच रही है तो सरकार एक बार हमारे माननिय प्रधन मंत्री या टेलीकम मिनिस्टर एक बार बोल देते कि भाईया अगर कोई भी बेक्ती प्राइबिट रिचार्ज कराने से प्राइबिट कमपनियों के सीम से ठक गए हो रिचार्ज कराके और महंगा लग रहा है तो अपना सरकारी कमपनी है ना जिन्दा बाद कराइबिट रिचार्ज कराइबिट लिजिए BSNL का सीम और उसके बाद हम देंगे बढ़िया सुविधा 4G देंगे आने वाले बहुत जल्द समय में हम आपको 5G लाँज करके देंगे जब ये सरकार चुपपी साध रखी है इस बात पर जहां देश के हर एक लोगों की जरूरत है आज छोटे छोटे बच्चे से लेकर परतियोगी परिक्षा की तैयारी करने वाले बच्चे ऑनलाइन पढ़ाई करते हैं जिनको डाटा की जरूरत होती है इंटरनेट की जरूरत होती है वैसे बच्चों के हित में काम होता देश के हर एक वर्ग के लोगों को फायदा पहुंचता तो सरकार फिर चूप क्यूं है क्यूं नहीं कहती है कि भाई हम BSNL को बेहतर बनाएंगे और आप लोग BSNL से जुड़िए क्योंकि BSNL के पास जब कस्टमर जादा था जी तो आज तो कस्टमर BSNL के तरफ जाने के लिए बेचैन है BSNL और सरकार अपनी बाहें फैलाएं और कहें कि भाई आईए हम तयार हैं आपकी स्वागत के लिए हम तो आपके अपने हैं लेकिन क्या सरकार एक बार भी बोलने के लिए तयार है नहीं काहे जानते हैं दोस्तो क्योंकि BSNL को खतम कर देना ही सरकार की निती है जब BSNL खतम हो जाएगी आप गौर कर लीजिए आप जहां से भी होईएगा बरे बरे सहरों में BSNL के एरिया है जमीन है जहां Exchange Office है बहुत बरे बरे अस्तर पर इनकी बनी हुई है वहाँ पर अब उस Office उको बंद किया जाएगा बरे बरे एडिया है उनको दे दिया जाएगा Corporate को अब वो क्या करेंगे बरी बरी इमारते बनाएंगे अपनी पर चंदा ये खेल चलते रहेगा और ये ही खेल आगे जारी रहेगा और नहीं ततुरत कस्टमर तो आने के लिए बेचैन है सरकार क्यों नहीं है बेचैन सुविधा देने के लिए कोदी मीडिया आपको क्या दिखाएगी इसमें भी फायदा गिना देगी तीहारी चोधरी जब आएगा तो आपको दिखाएगा कि लोग यहां परेशान है कि सबसे ज़्यादा डाटा महेंगा है भारत में लेकिन ये बिल्कुल गलत है विक्सित देशों में हमसे भी ज़्यादा महेंगा डाटा मिलता है और आपको यहां लेकर आएगा और आपको देखाएगा कि देश भारत, भारत में एक जीवी डेटा का आउसत खर्च भारत में 6 रुपया 57 पैसा है प्रती दिन का, वही इजराइल में 8 रुपया 3 पैसा एक जीवी पर तो इजराइल में तो महंगा हो गया और इटली में जीवी डेटा का आउसत खर्च 332 रुपया है दोस्तों अब बताइए अगर मीडिया ये चीज़ आपको दिखाने लगे तो आप धीरे-धीरे सांत नहीं हो जाईएगा अब बिल्कुल सांत हो जाईएगा और आपको लगने लगेगा कि ये जो महंगाई बताया जा रहा है ये जानते हैं प्यासनल की अगर सुविधा अची नहीं दी जाएगी लोग अगर पोट करा लेते हैं प्यासनल के तरफ सुविधा अची नहीं मिलेगी मजबूरान उनको फिर से वापस आना परेगा एयर टेल और जीओ और वी आई के पास अब क्या करेगी बाद में सरकार उसकी भी रेट बढ़ा देगी अब जब सरकार रेट बढ़ाएगी सब का रेट आपको आदत हो गया है अरे डेली आपको दारू पीने का आदत हो ये गया तक किसी दिन हम बुला कर आपको 4-5 दिन पिला देता क्या दिक्कत है आपको कोनो दिक्कत नहीं होगा जी तो आदत लगाना होता है यह आदत लगाया जी जा रहा है आपको अब यहाँ पर आजाएए लेकिन बास्तविकता तो यह होनी चाहिए कि वो गोदी मीडिया को यह दिखाना चाहिए कि भारत है तो भारत के आसपास के कंट्री में क्या है रेट देखिए BBC News का यह कटिंग है दोस्तों उसी का ही रिपोर्ट है पेपर का कि भारत परोसी देश के भारत के परोसी देश में इंटरनेट का डेटा भारत में 51 रूपया पर पर जीवी खर्च होता है भारत में 51 रूपया पर जीवी खर्च होता है खाली डेटा पर तो पाकिस्तान में 45 रूपया खर्च होता है एक जीवी डाटा पर और चीन में 49 रूपया खर्च होता है एक जीवी डाटा पर सिरलंका में 29 रूपया और बंगला देश में 26 रूपया बताईए लगभा कि दुगना है कि नहीं बताईए यानि बंगला देश से दुगना महंगा हमारे भारत में है कि आम बंगलो देश से अतना गेल गुजरल है मुझे नहीं लगता है कि आप लोग इस बात को समझ पा रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे हैं नहीं समझ पा रहे हैं तयों दिक्कत नहीं इखाली हमको हमरा लेली थोड़े भाई बढ़ा है रिचार्ज के प्लान सिर्फ मेरे लिए बढ़ा है ना देश में रहने वाला हर बेक्ती गरीब, अमीर, मिडल क्लास वाला किसान, पिछरा, मजदूर से लेकर ओफिसर से लेकर सब के लिए ही बढ़ा है नेता जी, नेता जी के पास तो फोन कॉल का पैसा लगे से आता है लेंड लाइन का तो खड़ा लेड़, आप लोग टिंसर नहीं लीजिएगा सब के लिए नहीं बढ़ा है उन लोग को छोड़ के बढ़ा है सब के लिए इसलिए कहता हूँ BSNL अपनाओ और देश बचाओ का मुहीम चलाना होगा हम लोगों को और BSNL अपनाओ देश बचाओ और भारत सरकार को जगाओ तो यह मुहीम आगे हम लोगों का सुरू होगा BSNL अपनाओ BSNL अपनाओ देश बचाओ BSNL अपनाओ देश बचाओ यही नारा होना चाहिए क्योंकि यह देश की हमारी संपत्ती है BSNL अपनाओ देश बचाओ सरकार को जगाओ सरकार को जगाओ यह मुहीम हम लोग को ले कर चलना पड़ेगा दोस्तों, जहां कहीं भी आपको सूसल मीडिया का कोई भी प्लेटफॉर्म यूज करते हैं वहीं लिखिए BSNL अपनाओ देश बचाओ और सरकार को भी जगाओ क्योंकि सरकार अगर रेट बढ़ाएगी तो आप एकदम आंदोलन करके उपर बात कर सकते हैं लेकिन प्राइबेट कंपनी अगर अपना दाम बढ़ा लेती है आप कुछ नहीं कर सकते हैं मुके संबानी अगले पांस साल के बाद चुनाओ लरने नहीं आ रहे हैं चुनाओ लरने फिर से मोधिये जी आएंगे इसलिए ये सुनेंगे मुके संबानी आपका सुनने वाला कौन है कहला सुनेगा तो जुठाओ का चिलाइत रहोगे बेटा के साधी में बेटा के साधी में तीलक देवेले तु बरहा दिया है गरीब जनता से पैसा लेगा खेला आया समझ में चलिए समझ में आ गया है तो भेज दीजिएगा कुछ लोगों को जेकरा लगता है कि मुके संबानी जो है बेटा के साधी करे ले लोगों से चंदा लेने की जुरूरत है हम लोगों से बात नहीं है खेला कहीं और से है चलिए बहुत बहुत धन्यवाद मिलते हैं फीर अगली वीडियो में थाइंक्यू जय हिन जय भारत